Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so.
Hello student and welcome back to my YouTube channel the biology academy. तो लास्ट लेक्चर में हमने रेसिमोज और साइमोज की बात की थी। आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं फ्लावर्स की और उनके डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को हम लोग देखेंगे। तो देखिए आज हम लोग बात करने वाले हैं फ्लावर्स की। तो बात करने वाले हैं the flower. अब देखो यार, हम लोग फ्लावर्स की बात करेंगे और इनके डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे। तो जो फ्लावर होता है वो होता ही क्या है? It is reproductive, reproductive unit of angiosperms. जो फ्लावर हैं वो क्या होते हैं? रिप्रोडक्टिव यूनिट होते हैं एंजियोस्पर्म्स की। ठीक है, थोड़ा सा देख लेते हैं, आइडिया ले लेते हैं। तो जो ये फ्लावर का सबसे नीचे वाला लोअर मोस्ट बल्जिंग पार्ट होता है, लोअर मोस्ट बल्जिंग पार्ट होता है, स्वेलन स्ट्रक्चर होता है, आप सभी जानते हैं, इसको हम बोलते हैं थैलेमस। क्या बोलते हैं यार? थैलेमस बोलते हैं। और थैलेमस को और भी हम बोल सकते हैं रिसेप्टिकल। क्या बोल सकते हैं? रिसेप्टिकल्स बोल सकते हैं थैलेमस को। तो यानी कि थैलेमस का दूसरा नाम हो सकता है रिसेप्टिकल्स। और ये बेसिकली थैलेमस होता क्या है? ये पेडिसिल होता है। ये क्या होता है? पेडिसिल होता है, यानी कि ये स्टॉक होती है फ्लावर की। क्लियर? अब देखो, जो ये फ्लावर का इनर मोस्ट स्ट्रक्चर है, सबसे अंदर की तरफ जो ये फ्लावर का स्ट्रक्चर है, इसको हम बोलते हैं गाइनोशियम। मैं डिटेल में आपको इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि जो Sexual Reproduction in flowering plants है उसमें मैं डिटेल में बता चुका हूं, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। तो ये जो गाइनोशियम है ये फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है, इस बात को ध्यान रखिए। और ये इनर मोस्ट होता है, 11th वाले बच्चों, ये कैसा होता है? इनर मोस्ट, ठीक है ना। ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है जो छोटे क्लास के बच्चे होते हैं, NEET वालों को तो खैर रट रट के आदत ही हो गई होगी, लेकिन जो ये गाइनोशियम है ये इनर मोस्ट सबसे अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब उसके बाद में ये जो दूसरा स्ट्रक्चर है इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं एंड्रोशियम। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? ये है एंड्रोशियम। और ये एंड्रोशियम क्या होता है? मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है। क्लियर? अब देखो फिर क्या होती हैं, बढ़िया बढ़िया पत्तियाँ होती हैं फ्लावर की, रंग बिरंगी, और इनको हम क्या बोलते हैं? पेटल्स बोलते हैं। और जो रोल ऑफ पेटल होता है उसको बोलते हैं कोरोला। अब ये रोल ऑफ पेटल क्या है सर? अगेन आप जाके उस वीडियो में देख सकते हैं, कोरोला, ठीक है ना। अब जो ये आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर होता है उसको हम बोलते हैं कैलिक्स। क्या बोलते हैं? कैलिक्स बोलते हैं। क्लियर? जो आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर होता है उसको क्या बोलते हैं? कैलिक्स बोलते हैं। अच्छा सुनो, कभी-कभी फ्लावर में एक एक्स्ट्रा लीफ प्रेजेंट होती है। अगर वो प्रेजेंट है, जैसे इसको हम बोलते क्या है, इसको हम बोलते हैं ब्रैक्ट। क्या बोलते हैं? ब्रैक्ट। अगर ये प्रेजेंट है, if present, अगर ब्रैक्ट प्रेजेंट होती है तो उसको हम बोलते हैं ब्रैक्टिएट फ्लावर। क्या बोलते हैं? ब्रैक्टिएट फ्लावर बोलते हैं। और अगर ये ब्रैक्ट एब्सेंट होती है, if absent, तो उसको हम क्या बोलते हैं? ई ब्रैक्टिएट, ठीक है ना, फ्लावर। क्या बोलते हैं? ई ब्रैक्टिएट फ्लावर। जब आप फ्लोरल फॉर्मूला लिखोगे तब वहाँ पे ये बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ब्रैक्टिएट फ्लावर और ई ब्रैक्टिएट फ्लावर। फिर देखिए यहाँ पे थोड़ा सा, अब देखो आपने कुछ फ्लावर्स देखे होंगे जिनकी जो पेटल्स होती हैं वो बिल्कुल यूनाइटेड हैं, जुड़ी हुई हैं, फ्यूज हैं, और कुछ फ्लावर देखे होंगे जिनकी पेटल्स आपको अलग-अलग दिखती हैं। तो अगर ये जो कोरोला है, जो ये पेटल्स हैं, अगर ये फ्यूज हैं, अगर ये कैसी हैं, फ्यूज्ड हैं, तो इन किस कंडीशन को हम बोलते हैं गैमोपेटेलस। क्या बोलते हैं? गैमोपेटेलस। और अगर ये फ्री हैं तो इसको बोलते हैं पॉलीपेटेलस। ठीक, इसी तरीके से कैलिक्स में भी अगर ये फ्यूज हैं तो इसको हम बोलेंगे गैमोसिपेलस, और अगर ये फ्री हैं तो बोलेंगे पॉलीसेपेलस। ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। गैमोसिपेलस और polysepalous, sorry gamosepalous and polysepalous, gamopetalous and polypetalous. अच्छा देखो, जो ये, अ, एंड्रोशियम और गाइनोशियम होते हैं, ये फ्लावर के रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होते हैं, यानी कि नेसेसरी स्ट्रक्चर होते हैं। जबकि एंड्रोशियम के अलावा जो कैलिक्स और कोरोला है, ये कैसे होते हैं? ये एसेसरी स्ट्रक्चर होते हैं, ये रिप्रोडक्टिव नहीं होते। एक और चीज देखिए जरा यहाँ पे, इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन जो बच्चे 11th में हैं, चूंकि उनका बेस मजबूत करना है तो उनके लिए इंपॉर्टेंट है। If Flower contain both male and female part. अगर फ्लावर दोनों ही मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही कैरी कर रहा है तो उसको हम बोलते हैं बाइसेक्सुअल। क्या बोलते हैं दोस्त? बाइसेक्सुअल बोलते हैं। और इफ मेल और फीमेल कैरी कर रहा है तो क्या बोलेंगे? वेरी गुड, तो उसको हम क्या बोलते हैं? यूनिसेक्सुअल बोलते हैं। ये थोड़ा सा बेसिक चीजें हैं जो आपको याद होनी चाहिए और आपका बेस मजबूत होने के लिए ये सारी छोटी-छोटी चीजें आपको स्किप नहीं करनी है। अब देखिए यहाँ पे हम लोग आगे बात करने वाले हैं इनके अरेंजमेंट की, यानी कि कैलिक्स और कोरोला के अरेंजमेंट की। मतलब अगर फ्लावर को, ये फ्लावर है और इस फ्लावर को मैं इस तरीके से देखता हूं तो इसकी जो सेपल्स हैं और जो पेटल्स हैं उनका हमें अरेंजमेंट कैसा दिखाई देता है, उसका अरेंजमेंट क्या होता है, इसको बोलते हैं astivation. तो आइए हम लोग बात करते हैं astivation की। अच्छा, astivation पे चलने से पहले थोड़ा सा एक बात क्लियर कर लीजिए। जो सेपल्स होती हैं, जो सेपल्स होती हैं यानी कि जो कैलिक्स है, जो सेपल्स है वो हमें कुछ ऐसे शो होती हैं, इस तरह से, इस तरह से शो की जाती हैं, जबकि जो पेटल्स हैं वो ऐसे शो की जाती हैं। तो बहुत बच्चों का कंफ्यूजन आज ये भी दूर हो गया कि जो सेपल्स हैं भाई साहब वो ऐसे और जो पेटल्स हैं वो ऐसे शो की जाती हैं। तो आइए बात करते हैं हम लोग arrangement of calyx and corolla या सेपल्स एंड पेटल्स को, जिसको बोलते हैं astivation. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात करते हैं astivation की, और NEET वालों तुम्हारे लिए इसका एक एक एग्जाम्पल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो, arrangement of sepals and petals is known as astivation, यानी कि सेपल्स और पेटल्स का अरेंजमेंट जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, astivation बोलते हैं। अब ये astivation बहुत सारे टाइप के होते हैं। तो देखो पहला कौन सा है, पहला है valvate. valvate astivation क्या कहता है, जरा इसकी पुकार सुनो। देखो हम बात मान के चल रहे हैं, सबसे पहले तो मैं सेपल्स का बनाने जा रहा हूं, आप पेटल्स का भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ सेम है। एनसीईआरटी में पेटल्स का दे रखा है, इसीलिए यहां पे मैं सेपल्स का बना रहा हूं। तो देखो <laughs> यहां पे जो valvate astivation है, valvate astivation में है, मैं बात कर रहा हूं कि सभी में पांच सेपल्स हैं। सभी में कितनी सेपल्स हैं? पांच सेपल्स हैं। और फ्लावर को इस तरह से देखने पे हमको कैसी दिख रही हैं उसकी बात यहां पे होने जा रही है। तो सबसे पहले पहले बात करते हैं valvate astivation की। तो valvate astivation का मतलब क्या होता है? valvate astivation का मतलब होता है कि जो ये पांच सेपल्स हैं, जो ये पांच सेपल्स हैं, तीन, चार और पांच। ये देखो, इसको समझ जाओगे तो फ्लोरल फॉर्मूले में कोई दिक्कत नहीं आएगी, वरना रोते रहोगे वहां पे। तो ये जो पांच सेपल्स होती हैं ये इस तरीके से अरेंज हैं कि किसी को का पॉइंट किसी पे ओवरलैप्ड नहीं है। देखो इस सिचुएशन को हम बोलते हैं ओवरलैप्ड सिचुएशन और इसको हम बोलते हैं कि नेक टू नेक कनेक्ट है। तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, valvate astivation बोलते हैं, यानी कि कोई भी एक दूसरे के ओवरलैप नहीं है। गुलाब देखते हो ना, गुलाब में सब एक दूसरे के ओवरलैप्ड होती हैं, तो वो ओवरलैप्ड सिचुएशन है। यहां पे कोई भी ओवरलैप नहीं है, इसको हम बोलते हैं valvate. अब सर एक एग्जाम्पल कैसे याद करें, एग्जाम्पल याद नहीं होते हमसे, बहुत सारे बच्चे कहते हैं। तो आओ देखो, valvate में एल छुपा है ना, valvate में क्या छुपा है, एल। तो देखो कैलोट्रोपिस और ब्रिंजल, कैलोट्रोपिस एंड ब्रिंजल। तो देखो भाई यहां पे, यहां पे ये ए एल, ए एल, तो इसके जो ए एल वाले हैं वो एग्जाम्पल है कैलोट्रोपिस एंड ब्रिंजल, एग्जाम्पल होगा valvate astivation का। क्लियर? आगे देखो, आगे आ जाओ, हम बात करते हैं twisted की। twisted, ठीक है, अब नाचने मत लग जाना, and we twist and we twist गाना है ना। तो ये देखो twisted की बात करते हैं। तो twisted में क्या है समझो, twisted में जैसे मान लो मैं इस स्ट्रक्चर को ऐसे करके मोड़ दूं तो ये एक दूसरे के क्या था, अभी तक ओवरलैप्ड नहीं था, लेकिन अब एक दूसरे के ओवरलैप हो जाएगा। twisted में क्या होता है कि जो ये पांचों होते हैं ये कैसी कंडीशन में होते हैं, इन आउट कंडीशन में होते हैं। ठीक है ना, सब समझ में आएगा, वरना पैसे वापस जो कि तुमने दिए नहीं है। ये देखो ये आउट है तो इसका ये वाला कैसा होगा, इन होगा। ये आउट है तो इसका ये वाला कैसा होगा, इन होगा। ठीक है ना, कितने हो गए, चार हो गए। और ये आउट है तो ये वाला कैसा होगा, इन होगा। ठीक ऐसा। तो देखो यहां पे एक किसका, एक आउट है और उसी का दूसरा क्या है, इन। तो ये इन आउट सिचुएशन है। आप यहां पे देख लो, ये in out in out in out in out in out. तो इन आउट सिचुएशन है, इसको हम बोलते हैं twisted. इसको हम क्या बोलते हैं, twisted. और फिर से तुमने क्वेश्चन पूछा सर एग्जाम्पल कैसे, तो एग्जाम्पल में देखो चाइनीज, कोई एक चाइनीज है, Chinese lady has twin चिल्ड्रंस। कोई चाइनीज लेडी है, उसके जुड़वा बच्चे हैं, तो चाइनीज से चाइना रोज, चाइना रोज, ठीक है ना, लेडी से लेडी फिंगर, ट्विन से ये twisted के एग्जाम्पल पढ़ रहे हो, और चिल्ड्रन से कॉटन। देखो यार, एक तो जो सी है तो सी से चिल्ड्रन का कॉटन हो गया, वरना जो बच्चे होते हैं वो होते नहीं रुई की तरह एकदम मुलायम मुलायम, ठीक है ना, तो वहाँ से चिल्ड्रन से कॉटन समझ लेना। अच्छा एक और चीज, जो ये लेडी फिंगर है ना, इसको हम ओकरा भी बोलते हैं। कभी-कभी ओकरा आ जाएगा फिर गालियाँ दोगे, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ओकरा भी बोलते हैं। तो twisted का एग्जाम्पल क्या होगा, China rose, lady finger, cotton. और लेडी फिंगर को हम क्या बोलते हैं, ओकरा भी बोलते हैं। आगे देखो, अब twisted के बाद में हम लोग बात करते हैं imbricate की। imbricate, अब इसको थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा सा संजीदा है ये, है ना, इसको ध्यान देना है। अभी अभी मैंने तुमसे कहा था कि हम हमेशा पाँच सेपल लेंगे। कितने लेंगे? पाँच सेपल लेंगे, ठीक। तो इन पाँच सेपल में एक तो सेपल ऐसी होगी जो कंप्लीटली आउट होगी, एक सेपल ऐसी होगी जो कंप्लीटली इन होगी, और तीन सेपल ऐसी होंगी जो इन एंड आउट दोनों होंगी। आओ करके देखें, तो इसको करके देखते हैं भाई, करने से होता है। <coughs> तो देखो, एक सेपल है वो कंप्लीटली आउट है, एक सेपल है वो कंप्लीटली आउट है, और इस वाली सेपल का मेरा मन है कि मैं इसे कंप्लीटली इन कर दूँ, तो यहाँ पे जो सेपल है उसको हमने क्या किया, कंप्लीटली इन किया, और बाकी इन एंड आउट। तो देखो ये एक बना, तीन हो गए, ये आउट ही रखनी है तो ये, और इसको हमें इन ही रखना है तो ये। तो देखो एक कंप्लीटली आउट है, ये वाला कैसा है, कंप्लीटली आउट है, ये वाला कैसा है, कंप्लीटली इन है, बाकी सब कैसे हैं, इन आउट हैं। इसको हम बोलते हैं imbricate. आप सर एग्जाम्पल कैसे होंगे, तो आओ बताएँ कैसे होंगे। imbricate में याद रखने की ट्रिक है, कोई तुमसे कहे I am classy गाय, तुम लोग कहते होगे ना बड़े स्टाइल में I am classy गाय, तो देखो I am का मतलब क्या हुआ, I am का मतलब हो गया imbricate, और क्लासी का मतलब क्या हुआ, कैसिया, क्लासी का मतलब क्या हुआ? कैसिया। और गाय का मतलब क्या हुआ? गुलमोहर, गुलमोहर, ठीक है ना। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? केसिया एंड गुलमोहर। imbricate का एग्जाम्पल क्या है? केसिया एंड गुलमोहर। इसमें एक कंप्लीटली आउट, एक कंप्लीटली इन और three in and out, correct. एक और रह गया भाई इसमें, तो देखो हम लोग चौथा पढ़ते हैं, थोड़ा सा इसे साफ कर दें। तो देखो फोर्थ देखो, यह है vexillary और ये बहुत खतरनाक है, बहुत इंपॉर्टेंट है और NEET वालों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो vexillary, इसी का दूसरा नाम है पेप्लिनिशियस और इसी का दूसरा नाम है डिसेंडिंग imbricate. ये है imbricate और इसका छोटा भाई डिसेंडिंग imbricate. अब देखो दोस्त इसमें क्या क्या है, यहां पे, यहां पे एक तो बड़ा वाला, जो सबसे बड़ा वाला रोल होता है, ठीक है ना, उसके बाद में दो साइड में प्रेजेंट होते हैं, दो साइड में प्रेजेंट होते हैं और एक नीचे प्रेजेंट होता है। इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड। इसको हम क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड। NEET में बहुत बड़ी इंग्लिश में, इंग्लिश में पूछेगा इसके बारे में, बहुत कुछ लिखा होगा और उसका मतलब निकल रहा होगा कि एक जो लेयर है या जो एक कहना चाहिए सेपल या पेटल है वो बहुत बड़ी है और कवर कर रही है बाकियों की, तो उसको हम क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड बोलते हैं। बाकी के दो ये हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? विंग्स। और ये लो लास्ट वाली है, इसको हम बोलते हैं कील। क्या है? कील। तो इसको हम बोलते हैं vexillary astivation या पेप्लिनिशियस astivation या डिसेंडिंग imbricate. और ये एग्जाम्पल होता है पी का, पी का या बीन का या फिर पेप्लिनिशियस फैमिली का, ठीक है ना, पेप्लिनियसी फैमिली का, पेप्लिनियसी फैमिली का ये एग्जाम्पल, या तो आपके, अ, एग्जाम्पल में पेप्लिनियसी फैमिली होगा या पी लिखा होगा सीधे सीधे या बीन लिखा होगा। भाई साहब इसकी कोई ट्रिक नहीं है, इसको आपको एज it is ऐसे ही याद करना है। तो यहाँ पे हमारा astivation कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके आगे की बात करेंगे। तब तक के लिए stay safe and stay healthy. जय हिंद।